Hello everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UP D.EL.Ed online form 2024 के बारे में कि इसका ऑनलाइन फॉर्म किस मंथ में आएगा, फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, डीएलएड करने के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, फॉर्म की फ़ीस कितनी होती है और डीएलएड करने में कुल कितना खर्च हो जाता है प्राइवेट कॉलेज से और गवर्नमेंट कॉलेज से, एंड ग्रेजुएशन में कितना परसेंटेज होना चाहिए जनरल कैटेगरी का, ओबीसी का, एससी एसटी का, सभी कैटेगरी के बारे में आपको बताऊँगा। एंड एग्जाम बेस्ड एडमिशन होता है या मेरिट बेस्ड होता है, किस बेस से इस बार होगा 2024 में, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। डीएलएड बीएड टीचिंग एग्जाम की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी के अभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे कि फॉर्म इसका जो है किस मंथ में आएगा। देखिए फॉर्म आपको जो है UP D.EL.Ed 2024 का कब देखने को मिलेगा? लास्ट मई में। कब देखने को मिलेगा? मई लास्ट में। हर हाल में आपको UP D.EL.Ed 2024 का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा और तुरंत इसके फॉर्म भी स्टार्ट हो जाते हैं। ओके, अब योग्यता क्या होनी चाहिए? देखिए अगर ग्रेजुएशन आप लोग कंप्लीट किए हैं, अपेयरिंग में इसमें नहीं लिया जाता है, आपका जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। ओके, तभी आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं। फॉर्म की फ़ीस इसमें कैटेगरी वाइज होती है। अगर आप लोग आप लोग जो हैं जनरल ओबीसी से हैं तो सात सौ रुपये, एस सी एस टी हैं तो पाँच सौ रुपये, पी एच कैंडिडेट हैं तो दो सौ रुपये आपकी लगेगी। ओके, चलिए, और डीएलएड करने में कुल कितना खर्च हो जाता है प्राइवेट कॉलेज से और डाइट से? डाइट गवर्नमेंट होता है। देखिए अगर आप प्राइवेट कॉलेज से जो है डीएलएड करते हैं तो आप मान के चलिए कि दो साल में जो आपका खर्चा होगा एक लाख रुपए। ओके, इकतालीस हज़ार फर्स्ट ईयर की फ़ीस होती है, इकतालीस हज़ार दो सौ पचास सेकेंड ईयर की भी फीस होती है। बाकी एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं जैसे प्रैक्टिकल हो गया, रजिस्ट्रेशन का चार्ज हो गया, तो एक मान के चलिए आपका एक लाख खर्च हो जाएगा प्राइवेट से करने में। ओके, अब डाइट अगर आपको मिल जाता है, डाइट कैसे मिलता है वो भी आपको आपको मैं बताऊंगा। डाइट अगर आपको मिल जाता है यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है तो दस हज़ार दो सौ रुपये फर्स्ट ईयर की, दस हज़ार दो सौ रुपये सेकेंड ईयर की फ़ीस लगती है। बाकी पच्चीस रुपये अलग से चार्ज लगता है अगर आप लोग जैसे हॉस्टल वगैरह लेते हैं तो। ओके, बारह सौ पचास रुपये लगते हैं एक साल का। ओके, तो ये चार्ज होता है। अगर डाइट मिल जाता है तो बहुत ही नाम मात्र की फ़ीस लगती है बस। ओके, चलिए ग्रेजुएशन में कितना परसेंटेज होना चाहिए? देखिए अगर आप एस सी एस टी हैं तो अगर आपका पचास से नीचे भी है, पैंतालीस से ऊपर है, पैंतालीस या पैंतालीस से ऊपर है तब भी आप लोग एलिजिबल हैं। जनरल ओबीसी हैं तो अगर आपका 50 परसेंट है तभी आप लोग एलिजिबल हैं डीएलएड के लिए। ओके, चलिए एग्जाम बेस होगा इस बार या मेरिट बेस्ड एडमिशन? देखिए यूपी में मेरिट बेस से ही आपका जो है एडमिशन होगा। इस वर्ष भी देखिए मेरिट कैसे इसमें जो है ऐड की जाती है, टेंथ की और ट्वेल्व की एंड ग्रेजुएशन की। सपोज आपका टेंथ में फिफ्टी परसेंट है, ग्रेजु वो इंटर में आपका फिफ्टी परसेंट है और ग्रेजुएशन में आपका फिफ्टी परसेंट, तो सीधा सीधा इसमें परसेंटेज ऐड किया जाता है, यानी कि कुल आपका परसेंटेज कितना हो गया, डेढ़ सौ। अब देखिए कितना आपका होना चाहिए कि आपका जो है डाइट में मिल जाए, आपका डाइट में एडमिशन हो जाएगा। देखिए अगर आपका, अगर आपकी कैटेगरी कोई भी कैटेगरी है, अगर आपका जो है दो सौ तीस तक जा रहा है, दो सौ तीस तक, इस वर्ष तो ज़्यादा कंपटीशन नहीं था क्योंकि बच्चे उतना फॉर्म ही नहीं फिल कर पाए थे, तो इस बार देखिए कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। अगर आपका दो सौ पच्चीस तीस जा रहा है ऐड करने में, तभी आप लोग एलिजिबल हैं डाइट के लिए। इस बार तो बहुत कम, मतलब एक सौ साठ सत्तर वालों को भी मिल गया था, जैसे जो बच्चे एस सी कैटेगरी से थे उनको मिल गया था। अभी भी सीटें खाली हैं डीएलएड की इस बार की। तो अगर आपका इस बार दो सौ पच्चीस तीस जा रहा है तो आपको डाइट मिल जाएगा। बाकी प्राइवेट कॉलेज में भी इस बार जो है मुश्किल होगा एडमिशन लेना। अगर आपका एक सौ अस्सी नब्बे रहेगा तभी आपको प्राइवेट कॉलेज भी मिलेगा। ओके, तो मेरिट बेस आपका एडमिशन होगा, ठीक है। कुछ भी डाउट्स वगैरह है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care.